नमस्कार बंधु, आज का इस वीडियो में बात करने वाला हूँ किसान का अर्थनीति में बहुत परिवर्तन ला सकते हैं ऐसे ही एक फसल Drumstick जिसका उन्नत प्रयुक्ति में खेती कैसे किया जा सकता है उसका डिटेल्स का बारे में। Kisan Bandhu चैनल का सब्सक्राइबर अभय कुमार जी और आशीष कुमार सरकार जी का प्रस्ताव था कि ये Drumstick का ऊपर वीडियो बनाया जाए, तो इसलिए ये वीडियो बनाया जा रहे हैं। इंडिया का विभिन्न राज्यों में इसका खेती वर्षों से होते आ रहे हैं, लेकिन इसका वैरायटी जो है ये बहुत ही लंबा होता है और हार्वेस्टिंग का टाइम पे बहुत दिक्कत होता है और साल में एक बार प्रोडक्शन देते हैं। लेकिन आज ऐसे ही कुछ वैरायटी के बारे में बात करेंगे जो साल में दो बार प्रोडक्शन देगा और ये छोटा पौधा होता है जो हार्वेस्टिंग में दिक्कत नहीं होता है, मैनेजमेंट में भी सुविधा होता है। 2013 से विभिन्न देशों में इसका एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया है, तो इससे किसान का पास बहुत पैसा आना शुरू हुआ है। साथ साथ में इसका फल, पत्ता, फूल ये सब को भी सब्जी का हिसाब से यूज किया जाता है। देश का विभिन्न राज्यों में भी इसका उपयोग बढ़ा है। कभी-कभी पत्ता फूल से भी इसका दवाई बनाए जा रहे हैं, तो इसका वजह से Drumstick का जो डिमांड है वो बढ़ते जा रहे हैं। तो इसका खेती का ऊपर ध्यान देंगे तो ज़रूर किसान का अर्थनीति में परिवर्तन आ सकते हैं। तो ज़्यादा भाषण नहीं दे के शुरू करते हैं इस खेती का जो डिफरेंट स्टेप्स है, स्टेप्स बाय स्टेप्स कैसे खेती किया जाता है उसका बारे में। इंडिया का जितना स्टेट में टेम्परेचर कम है, जैसे हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, ये सब जगह छोड़ के मैक्सिमम जगह पे इसका खेती हो सकता है जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है। खेती वैज्ञानिक को कहना है कि मिट्टी का जो पीएच का मान है वो 6 से 7 का अंदर रहेगा तो ये बहुत बढ़िया होता है। ऐसे ही ज़मीन को निर्वाचन करना चाहिए जो ज़मीन से पानी को अच्छा से निकाला जा सकता है, मतलब इसका जो पानी निकासी का व्यवस्था है ये अच्छा कर सकते हैं। सबसे पहले ज़मीन को ट्रैक्टर चला के मिट्टी भुरभुरा कर लेना चाहिए, 3-4 बार चलाना चाहिए ताकि मिट्टी भुरभुरा हो जाए, ज़्यादा ढेला इसमें ना रहे। उसके बाद समतल कर लेना होगा। 8 से 10 फीट दूरी दूरी में 1.5 फीट बाई 1.5 फीट का पीट काट लेना होगा। लाइन से लाइन के दूरी 10 से 12 फीट उत्तम माना जाता है। हर फीट में 5 से 8 किलो अच्छा कंपोस्ट या गोबर का खाद, साथ में 100 ग्राम नाइट्रोजन, 200 ग्राम फास्फोरस और 50 ग्राम पोटास दे के अच्छा से मिला लेना होगा। जरूरत पड़ेगा तो साथ में टॉप सॉइल कुछ मिला देना होगा। Drumstick का बीज लगाने के लिए अभी ज़मीन तैयार है। बोला जाता है कि बीज को पूरा रात भर भिगो के ज़मीन पे लगाएंगे तो जर्मिनेशन बहुत जल्दी होता है। काफ़ी सक्सेसफुल किसान पॉली ट्यूब में पौधा को उगा के उसके बाद में मैन फील्ड में ट्रांसप्लांट करते हैं, ये सक्सेसफुल देखा गया है। 18 बाई 12 centimetre black poly bag drumstick पौधा के लिए अच्छा माना जाता है। इस पॉली बैग में सिर्फ कोकोपीट दे के भी बीज को उगा सकता है, नहीं तो वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी दे को भी इसका उगा सकते हैं। 10 से 15 दिन का अंदर जर्मिनेट हो जाता है और 20 दिन का अंदर ये पौधा लगाने के लिए तैयार हो जाता है। क्लाइमेट का अनुसार ये 30 दिन तक लग सकता है।
साल में दो बार फसल देते हैं। ऐसे ही कुछ बीज है P K M one, P K M two, O D C और Rohit. ये सब बीज साल में दो बार फलन देते हैं और इसका जो पौधा ट्री का जो ऊंचाई होता है ये बहुत ज़्यादा नहीं होता है। सक्सेसफुल किसान का ये सब कहना है। जब हम लोग नर्सरी तैयार कर लिए हैं, इस नर्सरी पौधा जब हाफ फीट से ऊपर हो गया तब मेन फील्ड में हम लोग लगा सकते हैं। ये तीनों वैरायटी 10 से 12 साल प्रोडक्शन देंगे। लगाने का तुरंत बाद और कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। छः महीना सिर्फ पानी देते देते जाना पड़ेगा। छः महीना का अंदर ही ये फास्ट प्रोडक्शन शुरू करता है तो फास्ट प्रोडक्शन नहीं लेना चाहिए। सेकंड जो और छः महीना का बाद देगा उसी समय से ये प्रोडक्शन लेना चाहिए। बीच में ये पानी देते रहना होगा और कुछ करने का ज़रूरत इसमें नहीं पड़ता है। लगाने का पाँच महीना बाद में जब और सेटिंग आना शुरू होगा उस समय पाँच किलो गोबर खाद, सौ ग्राम नाइट्रोजन, दो सौ ग्राम फास्फोरस और पचास ग्राम पोटास हर पौधा में अप्लाई करेंगे तो अच्छा होगा। और ये जो खाद अप्लाई का प्रोसेस है हर छः महीना में ये दोहराते रहना होगा। जून महीना का पहला बारिश होने का बाद इसका रोपाई या बुआई का काम करेंगे तो अच्छा माना जाता है। जैसे डेढ़ साल हो गया है, हर डेढ़ साल में इसका जो डाल होता है पौधा का उसको कटिंग कर देंगे तीन फीट का बाद में तो अच्छा होता है। Drumstick में सिंचाई का बात करेंगे तो इसमें ड्रिप इरिगेशन टपक सिंचाई को सबसे उत्तम माना जाता है। इसमें मॉइस्चर देख के दो हफ्ता में एक बार पानी देंगे तो अच्छा है। शुरुआत का स्तर में इसमें हफ्ता में एक बार देना चाहिए जब खेती शुरू कर रहे हैं। बहाव सिंचाई अच्छा नहीं है, टपक सिंचाई का व्यवस्था नहीं है तो कियारी बना लेना होगा। अभी बात करता हूँ मुनगा का मार्केट का। मुनगा का मार्केट बहुत ही डिमांड है, ये कभी कम रेट में नहीं चलता है, लेकिन फिर भी कभी-कभी किसान ठग जाते हैं। कोई इसका एक्सपोर्ट करना चाहेंगे, विदेश में भेजना चाहेंगे तो इसमें कुछ क्वालिटी लगता है। इसके लिए अलग से एक वीडियो बनाएंगे जहां एक्सपोर्ट क्वालिटी का ऊपर बात करेंगे। मार्केट के लिए दिक्कत होता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम लोग इसका कुछ हल निकालने का कोशिश करेंगे। तो बंधु Drumstick का बारे में वीडियो यहीं तक है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर बंधु इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और आप इस चैनल में नया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करिए। Thank you पूरा वीडियो देखने के लिए। जय किसान, जय भारत।